सिगरेट पीना, कैंसर का कारण और जान लेवा है तुम्हारा एप्लिकेशन सब्मिट कर दिया है शादी के लिए तुम लोग यहां बाइस तारीकों पहुच जाना सुनो सिरी, इन दस दिनों में हमें बहुत संभल कर रहना होगा एक बार हमारी शादी हो गई, फिर हमें कोई अलग नहीं कर पाई लिए आहलो बल्कुम नहींट बäएग ओपने टो सम्टिंग इस रॉग पॉफेक्ट सिरी, शादी के बाद हम दुबई में रहेंगे खर्चे के लिए शाद हमें पैसे कम पड़ जाए तुम पांच लाग का जुगाड कर पाओगी क्या ठी मैं फिर से हार गई कितना कहा? 10 लाग ठीक है मैं आडर रेड़ी है मैं लिखकर आता हूँ रहने दो, मैं लिखकर आता हूँ मुझे पंद्रा मांग लेना चाहिए था एंटर तुम्हारा नाम क्या है? प्रच अजिए अपर अजिए आज़या तुम्हार अज़या के अच्छे प्रच अजीए प्रच आज़या मैं तो बस उसकी हेल्प कर रहा था और कुछ नहीं है ब्लान बन सक्सेस्फुल रहा शादी में से पाच दिन बचे हैं तुझे डर नहीं लग रहा है मुझे और इसे तो बहुत फ्रिलिंग लग रहा है क्योंकि यह में कोई पकड़ी नहीं पाएगा हम बताते हैं क्या रहे छे महीने हो गए हमारा उधार कप्चुकता करेगा तुझेरे दोस्त हमें उल्लू बना रहा है कि तुझ दुबई में हैं ओचादू क्या दुबई बेचारे की बाइक गई ए बाइक की चावी का है पेट्रोल के पैसे ने दिखाने के पास बाइक चलाएगा मेरे नाम का सिम लेकर जो दसजार का बिल बनाया वो क्या अतलब भाब भरेगा बेचारे का गिफ्ट भी गया पैसे नहीं है और देखो आईफोल लेकर घूम रहा नहीं कर दी श्राम को पैसे लेकिन के मुझ पे मारना है कितना लखी है अरे बियार खरीदने के पैसे नहीं है लेकिन बीम डेवल्य कार में घूमने की सेटिंग कर रखी है छोड़ना सब गडबड हो गई यार मेरे पीसे ना कोई राहू बनके पड़ा है कुछ समझ में नह जरूर है यह तेरी समझ के बाहर है बच गया पता है जिन लोगों से मैंने उधारी ली थी अचानक मेरे सामने आ गए और पैसे मांगने लग गए मैं फस चुका था अब यह नहीं बचेगा है यह तो अच्छा है कि उसका स्कुरू डील है और मैंने कुछ भी स्लोड़ी बन होकार उन्हें मुझे एकसेप्ट करना ही होगा बस फिर बैटे-बैटे में स्लम बॉइ मिलियोनर बन जाओ अगर तुमने मुझे फोन किया मिलने की कोशिश की प्लिस कंप्लेइन कर तो की समझ गया है मुझे तुम्हारी श्रफिन नहीं देखनी ठीए ठीए अरे सुनो तो अच्छा काम की है वो दोनों दुबारों तो नहीं मिलेंगे अगर ऐसा हुआ तो मैं पैसे लोटा दूंगा पहले कभी लोटा हैं पैसे आज तक कभी असी ज़रूरत नहीं पड़ी सुपब किसने दराशा है तुझे तब मोस्स टालेंटेड डिजाइनर प्रियाने इस ट्रेस को देखकर तो कोई भी फिदा हो जाए अपने हुसनों पर इतना गुरूर मत कर बॉइफ्रेंट तेरे पास भी तो नहीं है मेरा फामिली बैकड्राउंड ही कुछ असा है क्या करें इस पूरे शहर में मुझे बठाने के हिम्मत किसी में है ही नहीं पूजा तुम्हें फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेर्स पेशे काफी दिन हो गया है मैं ऐसे किसे एकसेप्ट कर लूँ प्लीज तुम्हें अपसेट मत हो यह डिवीडी मैं तुम्हारे लिए बनाई है लेते हुए शरम आ रही है तो मैं मुड़ जाता हूं इस नहीं लिया है मैंने लिया है आपकी तारीफ पूजास यंगर सिस्टर हाइ क्या चल रहा है तुम्हारे देदी के लिए जो फेलिंग से उसे मैंने रिकॉर्ड करके एक डीवीडी बनाई है प्रपोस कर रहे हूं क्या हाँ सो नो मिस्टर सॉफवेर हमारा फामिली बैग्राउंड सॉफ नहीं है जान लोगे तो सिस्टम हैंग हो जाएगा हाइदरबाद जार मिनार में बिरला मंदिर जितना फेमस है न मेरे डैड उससे भी ज्यादा फेमस है उनका नाम शंकर पटेल है और तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूँ कि इसकी सगाई पहले ही हो चुकी है और इसका होने बाला हस्बेन मामुली इनसान नहीं है इंडिया कब आने का प्लैन है? क्रिस्मस वेकेशन में आने को सुच रहे हैं अंकल क्यों हो बटा? जब मेरे लोग पैसे लेने आये थे तो देवा कौने ये पूछा था? देवा और कोई नहीं मैं हो देवा जी मैं ये बिल्डिंग इल्ली इली नहीं बना रहा हूं मेरी बेटी और दमाद वो दोनों अमेरिका में रहते हैं और ये उनकी मेहनत का पैसा है जो मैं इस बिल्डिंग को बनाने में लगा रहा हूं तो फिर भला मैं आपको पैसे क्यों हूँ? वो लोग जानते नहीं मैं कौन हूँ? दमाद हूँ मैं, शंकर पटेल का! ओ, शंकर भाई सबका, उने मैं बाद में मिलके समझा दूँगा सर इस तरह तो आपकी शादी कैंसल हो जाएगी अगर इसने आपके ससुर जी को सब कुछ बख दिया नहीं बखेगा तुम लोग अमेरिका में डॉलर कमा रहे हो और यहां बिना मेरी पॉमिशन के बिल्डिंग बना रहे हो ऐसा करने के तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई? आज के बाद जब भी तुम मेरा नाम लोगे तो तुमारे कली में खराश आएगी जब भी मेरे बारे में सोचोगे तो तुमारा दिल कांप उठेगा और अगर मेरे खिलाफ जाने की सोचोगे तो मौत का खौफ रहेगा जयता बहुत डर लग रहे है मेरी तुम यहां पर किसी को पहचानती हो क्या यहां यहां तो मैं किसी को नहीं पहचानती है हलो हाई लबस मेरी कौन ही है तुम शादी करने आयो फिलहाल तो रजिस्ट्रेशन के लिए आया तो फिर इतना क्यों घबरा रहे हो मैंने ओफिस खोला यह तुम जैसो को एंकरेश करने के लिए बिना डरे अंदर चले जाओ थैंक्यू हाँ तुम दोनों बाल इखो बस यही प्रूफ करना है इसके लिए मैं अपना वर्ट सर्टिफेक्ट लाई हूँ इंचलेजन करल सर्टिफिकर तो तुम लोग दे दोगे लेकिन वो ओरिजनल है या डुप्निकेट यह वो चेक करेंगे और पुलिस वाले तो स्कूल तक पहुँच जाएंगे तुमारा रास खुल जाएगा तुमारे माबब यहां जाएंगे और शादी तूट जाएगी मेरी चेरी बेकार का टेंशन मत लो तुम एकदम सही आदमी से मिले हो यू आ इन सेफ हैंड्स सिर्फ हजार रुपे दे दो मैं तुम दोनों का बैंड बजवा दूँगा हजार मेरी चेरी मुझे ओके है दास गूड शादी के लिए चार विटनिसस की जरूद मेरे पास भी चार फ्रेंड्स है फ्रेंड्स पर तुम बरबादी के लिए बरोसा कर सकते हो शादी के लिए नहीं मैरी बात बहुत सिंपल है अगर इसके माव अपने तुमारे फ्रेंड्स को धोया तो फोन नंबर छोड़ो पूरा एड्रेस बता देंगे बागी तुमारी मर्जी पिर क् विजनेस के लिए मैंने दो हजार रखे हैं यह तो रेक बढ़ाता जा रहा है चेरी मेरे लिए ओके तुम दोनों की शादी करवाने की जिम्हेदारी अब मेरी है एई तलो काम पे लग जाओ भाई यह जो लाव मैरिज है वह अरेंज मैरेज से बहुत बेहां थांकियो थांकि रुपेज अनली एक नया ओफर भी है तुम चाहो तो एक साला तुम्हारे पैर भी दोएगा रुपीज फाइव अनली जिस दर्म को मानते हो उस दर्म के हिसाब से शादी करवा सकते हैं इसका वन थाज़़ज़द ओन सब को समझा दिया ना हम शादी को रिकॉर्ड करेंग मेरा नाम है चेरी नेरा नाम मेरी है सर हम हम साइन कर योर कॉंसेप इस सुपब सर हम जैसे लबर्स को बहुत गट्स मिलता है यार प्यार का फरिष्टा मेरा दूसरा नाम है और यह है मेरा अध्डा अब बिंदास ओकर गहर सकते हो थैंक यू भाई सुनो यार, अपने बिजनस को बढ़ाने का कोई कमाल का आइडिया सोचना होगा इस अड्डे का कोई प्रमोशनल सॉंग बनाए क्या? सूपर आइडिया एक गाना मेरे दिमाग में भी है और आप पुछ पुछ और आप यो यो, दिस इस अड्डे क्या इतना चोटा है जो तुम गेस्ट हॉस में रह रहे हो? सर, कमिशनर साइब का पून है क्यों रहे कमिशनर, मेरे आदमी जेल में क्यों है? इस वक्त तुम्हारी ड्यूटी हमारे शेहर में लगी, उसी वक्त तुम्हें हमारे आदमियों के बारे में जान लेना चाहिए था पहले गलती है, इसलिए कुछ नहीं कह रहा हूँ अगर नेक्स टाइम गलती से भी ऐसा किया ना, तो भूल जाओंगा कि तुम कौन हो अगर मेरे आदमियोंने गलती भी की, तो तुम उन्हें गरफ्तार नहीं करोगे, क्योंकि उन्हें सजा मैं दूँगा तुमने मेरे चिन आत्मियों को अरेश्ट किया होने सौरी बोलो और छोड़ दो दीदी, तुमारा वेरिंग कार्ट तयार है, देखो अरे, कार्ट देकर ऐसा कैजूल रेक्शन, एकसाइटमेंट क्यों नहीं है? बताती हूँ, सुधिर ने बनाया डीवीडी देखा, जानती हूँ वो मेरे स्कूल में था, मेरा क्लासमेट, वैसे हमेशा उसे साइंस पसंद था, लेकिन मेरी वज़े से उसने अकाउंट्स में एडमिशन लिया, और मेरी वज़े से मेरी आफिस में काम कर रहा है, और इसल सुन तो ले, मैंने एक प्लान सोच के रखा है, तु बेका अटेंशन ना ले, सुधिर इसे मिलने जा रही हूँ, बाबाई, अब इसे कौन बचाएगा, ये तो प्यार में अंधी हो गई है, कैसी है अँटी, अच्ची हूँ, आओ प्रियालिकी, हलो आंकिल, राकेश, राक क्या होगा शादी के लिए, बीचारी मेरी दोस्त कितनी तकलीफ में होगी, सपरतस्ती से तेहर कर रहे है, सीरी, हाई, आगे तू, मैं कैसे लग रही हूँ, आँटी, आप लोग नीचे जाये, मैं बस अब ही आई, लव किया, रेजिस्टर मारिज करने वाली थी, उसके लेकिन ये बदला आया कैसे, बेटी सिरी, बताना मुझे, पापा के सामने इसके बारे में बात मत करना, नीचे जाओ, पंडी जी बुला रहे है, मूरत निकला जा रहा है, ले जाओ इसे, आओ बेटी, चलिए, प्रिया बेटी, ज़रा सुनो, जी अंकल, बड़ी मुश्कि इस बात को बोल जाओ, प्लीज प्लीज बताए न, प्लीज प्लीज बताता हूं, एसा काम करने वाला एक लड़का है, वो एक दिन मेरे घर है, सुपरपन्यम जी, आपको एक ब्रेकिंग नूज देना है, मैं अंदर आ सकता हूं, ए कौन हो तुम, इस तरह अंदर कैसे चले जा रहा हूं, रुक जाओ, अरे मैंने का रुको, अच्छा, नेक्स मंडे मॉनिंग आप फ्री हैं क्या, नहीं, फोरण जा रहा हूं, कैंसल कर दीजे, आपको मैरेज रिस्टर्शन आफिस पहुचना होगा, ठीक, दस बुजे, इंपोर्टन काम है, नहीं आ सकता, आप उन मैं उसे नहीं जोड़ूँगा, चान से मार दूँगा उसे, वो आपकी एक लौती बेटी है, उसे मार कर आप ही पच्टाएंगे, इस प्राब्लम को सॉल्ब करने का ये सही रास्ता नहीं है, कई और तरकिव लगाते हैं, और कौन सा रास्ता है बताओ, बीच चौरा है, हम आपके प्राब्लम कभी है, थोड़ा खर्चा होगा, ओनी 50,000, एक हफ़ते का टाइम चाहिए, और काम हो जाएगा, तब तक आप उसके लिए अपनी पसंद का रिष्टा रूणिए, और इसकी तो, एक हफ़ते में उसने क्या किया पता नहीं, लेकिन सीरी से जब मैंने इस शादी के बात की, वो बिना एक पल गवाय तुरंत राजी हो गई, और आज देखो सब कितने खुश हैं, मेरी मदद करने वाला, वो एक भगवान का फ़रिष्टा था, चलता हूं बेटी, यह बंदा तो, मेरे भी बड़े काम का लगता है, यह मेरा फेवरेट वीडियो है, यही होने बाला है, यार, कुछ तो करना होगा, हम, यह साइन करो, काम हो जाएगा, इस लड़गी को देखा है क्या, तुमारा दिमाग खराब है क्या, रुक तुझे मताता हूं, मेरे डैडी के गुंडे है, चुप जाओ, हर जगा ठीक से ठूड़ो, इस लड़गी को देखा है क्या, जाना मेंटल, एजया, तु अपना काम शुरू कर, लाइए मुझे दे, ओफिसर से इस पे साइन ले लेना, दस मिनिट में आजाएगा, भाई, पास मेंट में, इनको मुझे पे हुश से जाधा कॉन्फिडेंस है, इसे देखा है क्या, फोटो कहा है, लड़की किदर गई, फोटो में तो थी, अबे पलट यार, नहीं आई, फोटो को पलटने के लिए कहा, इसलिए मुझे सब गाली दे रहे थे, बसे तुम लोग हो कहां से, नाला सोपरा, हमें इन्फोर्मेशन मिली है कि हमारी मेडम यहा हाँ, कुछ नहीं है, तू सही आदमी नहीं है, जिसे मैं इनके बारे में बताऊं, है, सब लोग मेरे पास आओ रहे, तुम लोग मुझे से फाइट करना चाहते हो, लेकिन पहले मेरे बारे में जान तो नो, मेरा नाम है अभी, 24 आउर्स अपने अड़े पर मिलूंगा, पर मेरे दोस्त कहते हैं कि मुझे लड़ना, मार पिट करना बिल्कुल भी नहीं आता, अब मुझे लड़ाई आती है या नहीं आती है, इसका फैसला तुम्हें करना है, आजाओ, हर हफ्ते कोई ना कोई लफ़णा जरूर करता है, मेरी तू सुनता ही नहीं है, अपने बंदे क देखा कैसे मैंने पंच मिस कर दिया, लड़ा ही नहीं आती है, तेरे साथ ऐसे ही होना चाहिए, तू इसी के लाइक है, हाई, रुख जा, हो ना या यार, जरा होल्ड करना, तुम लब बहुत ठक गए होगे न, जरा ब्रेक ले लो, कोल्डिंग्स प्योंगे क्या, सीनू, मेरे एकाउन पर सबको कोल्डिंग्स प्लाओ, हाई, हथियार नहीं लाकर हम लोगों ने बहुत बड़ी कलती कर दी, यार, पहले तो इसने धोया, अब हमें कोल्डिंग्स पिला रहा है, निकल लेते हैं क्या, ये मेरी इज़द का सवाल है, चाहे जो भी हो जाए, हम लोग हार नहीं मानेंगे, हलो, जी मैं प्रिया बोल रही हूँ, आपसे दो मिनिट बात करनी थी, कोई इंशरेंस नहीं चाहिए, किसी कलब में मिम्मर्शिप भी नहीं चाहिए, और नहीं क्रेट कार्ट चाहिए, रॉंग नंबर, बाई, अरे सुनिये तो, हालो हालो, आप मुझ हाँ, रिफ्रेश्ट हो ना, हाँ, रिफ्रेश्ट है, चलो, सब पोजिशन ले लो, सूपर, क्या भाई, तुम इस पे शामिल नहीं होगे, क्या, मुझे चोट लगी है ना, मैं रेटाइड हाट हूँ, बहुत होश यार, पतली कली से निकल लेगा, जा, तू जाके अराम कर शुक्रिया भाई, चलो, हो जाओ, शुरू, भाईया, आप मार्क से हिल गए, इसारा, क्या है भाईया, और पाप रहे, क्या, ये लोग मार्क पर रहें, क्या हो, खूर निकल रहा है, भाईया, तू रिटार हट हो गया, तू जा और उसको अंदर भेज, वो आपको बुला रहा है, भाई, अवेगदे, तुझे जरा भी अंदाजा है, कि मैने स्केज क्यों बनाया था, ताकि उसकी मार खाने से बच सकू, ये मेरे बस की बात नही और ना ही तेरे बस की बात है, चल मालिक को फोन करके बुलाते हैं, इसकी हिम्मत है, जो मेरी बेटी की शादी करवा रहा है, वो रहा, ऐसा लगता है, हमारी मेडम का दोस्त है, और उनकी शादी यही करवा रहा है, इनके सामने मेरी इमेज को खराब कर रहा है, इस टकले की बात मत सुनना अंकल, आप से कुछ जरूरी बात करनी है, आप मेरे साथ आईए, अरे यार, दिखने में वो बहुत ही खतरनाक लग रहा है, टेंशन मत लीजिए, चलिए, दर्वाजा बंद कर दिया, पता नहीं माल अरे माली को क्या हो गया, हसते हुए बाहर निकल रहे है, उसने पोई जादू किया होगा, अचा सुनो बेटा, संडे को मेरे घर पे लंच पे जरूर आना, ठीक है, जरूर आउंगा, सब ठीक है, आजाओ, टेंशन लेनी की जरूरत नहीं है, मैंने सब समाल लिया है, तुम हमारे पापा राजी है, खुशी-खुशी घर जाओ, जलो बेटा, हमें शादी के तैयारियां करनी है, अरे जाओ ना, चलो रहे, तुम मामूली आदमी नहीं हो बाप, हेलो, इतने शोक में क्यो हो, अभी फटाक से अंदर जाओ, और शादी की डेट देख लो कब की है, मैं अरे भाई, मैंने उसे साफ साफ समझा दिया, कौवाटर तो छोड़ो, वाटर के भी पैसे नहीं हमारे पास, प्लीज इस शादी के लिए मान जाएए, और हमारे बिजनस को हिल्प कीजे, शादी पक्की हो गई, पांच हिजार रुपे मिलेंगे, तु ने इधर चूदिया यार, किदर, मेरे दिल का, तेरे चलणों को दूर से धोना भी कम होगा, यह अभी, मैं तेरी पोट्रेट साइज तस्वीर भगवान के पास रखूँगा, लेकिन फोटो में कल खिच रूँगा, तेरे जैसा, तेरे जैसा एक दोस्ती काफी है, तु ने आज मेरा दिल जीत यह ले मेरे घुटी कर रहे होगी तुम्हें दिखाए नहीं देता क्या, सौरी गल्ती से हो गया, काय का सौरी जान मुझ कर टक्राये ना, बहला मैं ऐसा क्यों करूंगा, मुझ ऐसे खूबसूरत लड़की को सिंदगी में कभी चूबी नहीं पाऊगे, इसलिए चीप ट्र जरूत से जादा नहीं कह रही हो शुरू ही कहा है मेरा फाइमली बैक्डाउंड नहीं जानते एक मिस्ट कॉल से तुम्हारा मुर्डर करवा सकती हूं यार तु कितनी अकडू है अगर और कुछ कहा ना तो श्राप देदूगा कि तुम्हारा कभी कोई बॉस्रेंड ना बने तेरे साथ टाइम वेस्ट करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है अर्जेंट काम है मुझे चला हुआने दे उमीद करता हूं वो लड़की ये अकडू ना हो उमीद करती हूं वो लड़का ये चिपू ना हो ए भगवान इसका फोन नहीं बजना चाहिए आयो प्रिया आजाओ वो चीपू लड़का मैं हूँ तुम्हें देखकर लगता नहीं कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम है और होगा तो तुम्हें खुद ही क्रेट किया होगा प्रॉब्लम मुझे नहीं है मेरी दीदी को है हाल ही में वो किसी के प्यार में पड़ी है और तुम्हें उसके लव को ब्रेक करना है हां लेकिन उस काम के लिए तुम्हारे पास सिर्फ एक हफते का वक्त है 75,000 देने को तयार हूँ डीलों के मैं जागी हूँ तुम्हारा रेट 50,000 है बात यह है कि मुझे टिप्स देने की बच्पंट से आदत है हलो मिस थैंक्स कहने की तुम्हें कोई ज़रत नहीं फर्माल्टी अची नहीं लगती मुझे काम पर लग जाओ अब मैं कुछ बोलू मुझे यह नहीं करना क्यों रेट सही नहीं लगा गया तुम सही नहीं लगी तुम्हारी बॉड़ी में मटन कम गुरूर जादा है तुम काम पर लग जाओ चैल निकलना अब इसे कैसे कन्विंस करूं दीदी प्रोजेक्ट वर्क है नहीं यार लाइफ वर्क है लाइफ वर्क मतलब इसे कहां रुख मैं इसे मैं पापा के पिलो के निचे रख देती हूं जब सोने आएंगे तो देख लेएं नहीं अगर नहीं द पापा मुझे माफ करती ना मैं किसी और से प्यार करती हूं और उसके साथ सिंदकी कुशारना चाहती हूं ये क्या है तुम भाग कर शादी करोगी पागल हो गई हो जब लव होता है तो पागलपन होना जायज है उन्हें कन्विंस तो नहीं कर सकती इसलिए ये लेटर मेरी प्यारी गुडिया तो टेंशन मतले वह तुससे ज्यादा मुझसे प्यार करते हैं ये तो तु जानती ही है वह मुझसे खफा नहीं रह सकते तस दिन में उनका फोन आ जाएगा तेखना आज से रिली डैड से बढ़कर लड़का हो गया है ये सोचते ही मुझे डर लग प्रामिस ठीक है ट्राइ कर ले लेकिन अगर उनमें से कोई नहीं माना तो मैं ये लेटर देखे भाग जाऊंगी अब उसके अलावा कोई चारा ही नहीं बचा हमारे बीच डील नहीं हुई फिर डिस्टब क्यों कर रही हो हम लड़कियों की तो आदत ही होती है ज्यादा बोलने की तुम बेकार में इतना सीरेज क्यों हो रहे हो जो हुआ उसे भूल जायो ना अच्छा कल तक तो तुम्हारे तेवार थोड़े अलग थे आज कर रही हो ऐसी हूँ मैं क्या करूँ कहो ना कि जरूरत है बॉड़ी लैंगविज चेंज करके तुम मुझे कन्विंस नहीं कर सकती चलाड़ा आप यहां है सर तुम यहां क्या कर रही हो आप यहां पर हैं और मैं आपको हर चुगे ढून रही थी मैं कुछ पर्सनल काम कर रहा हूं दिख नहीं रहा क्या बाहर वेट करो इंतिजार करने का टाइम नहीं है काम शुरू कर दो ना आल पे यहां तुम तो पीछे ही पड़ गई हो मुझे खलत मत समझी जब तक काम खतम नहीं कर ले थी मुझे चैन नहीं आता काम को नहीं तुम मुझे खतम करना चाहती हो तुम से पीछा चुडाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मेरी दीदी के प्यार का ब्रेक तुम्हारे टॉर्चर सहने से अच्छा है उस काम को एंजाम देना लेकिन इस काम के लिए एक राख लू नहीं दोडाओंगी वैसे भी दिमाग है कहां वो तो वक्त ही बताएगा रूल नमबर टू जो भी इंपोर्मेशन मागूंगा सच बताना होगा कोई सवाल नहीं करोगी नहीं करूंगी मेरे लिए तुम कितने बहले इंसान हो कितनी हेल्प करे हो मेरी तुम रूल्स फॉलो उन्हें पहले अच्छे से अब्जर्व करना होगा बाग इसा मैं समाल लोगा बस मुझे फॉलो करो ना कामियाप करने में मुझे कामियापी देना वह तो बड़े प्यारे लग रहे हैं जो भी हो ब्रेक अप करवाना ही है वरना वो अपनी जान से हाथ दो बैठे लिए इस कहानी में वाइलेंस भी है मुझे जादा कॉंसेंट्रेट करना होगा तुम्हारा सेंस अफ्यूम भी ना हो दीदी तु सोने जाना भी छोडो। चोड़ो छोडा करें चुरू चुरू। चुरू। चुरू चुरू। चुरू चुरू चुरू। मुझे के लिए लेट हो रहे हैं चलो चलते हैं। सुधीर ताहर पंग्चा आम हम वक्त पर नहीं पहुच पाएंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है तो काम के बात दीदी रोज इसी रेस्ट्रॉम में आती है क्या क्या रहे को सुनाई भी नहीं दे रहा अभी सुनाता हूं कैसे तुम्हारा पून देना मेरा पॉन यह लो तुम कब लोगी कर शाम है और जाओ प्यार की बात है कितनी बोरिंग होती है ना हमें बोर लग रही है लेकिन वो लोग इंजॉय कर रहे हैं तुम उन्हें अफजर्ब करो और मैं पेट पूजा करता हूं उनकी बाते सुनें दो में टुक जाओ मेरा फोन नहीं तुमारा फोन सौरी सौरी से काम नहीं बनेगा मैडम जी वो फोन बहुत महेंगा था पैसे दो चलो सर बिल भरते वक चेरा क्यों उतर जाता है हमारा वालेट छोटा सा है तुम इतना बड़ा परस रकती हो तो खोलती क्यों नहीं हो फोकट का खाने का आदत है जहां भी जाएं बॉइज ही बिल बरेंगे ऐसा सबने रूल बना कर रखा हुआ है तुमारे कोई गोस्ट्रिंट है क्या कैसे होगी देखा नहीं तुमने मैंने अब तक कोई बिल नहीं भरा मैं लड़कें को इंप्रेस करने की कोशिश नहीं करत मेरी हालत तुमसे कई गुना बहतर है कोई लड़का चाह कर भी तुम्हें इंप्रेस करने की कोशिश नहीं करेगा ऐसा क्यों मुझमें क्या कम यह बताओ लड़कियों का सिर्फ खूबसूरत होना काफी नहीं है देखो उनके पास थोड़ी सी अधार थोड़ी सी नजाकत थोड़ी सी शर्ण और मुझे उसकी ज़रत नहीं है मेरा अमीर होना ही काफी है अमीर होकर तुम्हें कुटा खरी सकती हो लेकिन उसके दुम्हिलाने के लिए भी बोड़ा सा तो प्यार चाहिए होगा ना तुमसे तो उसकी भी उंबिद नहीं है देखो देखो मैंने सच का अगर टाइम खराब हो तो कोई क्या कर सकता है यह एडिया तो फिलाल मेरे काम का नहीं आया लेकिन तूम आ सकती हो मेरे मतलब है सौर पे दो मुझे पेटूल भराना है हजार उपे क्यों क्योंकि तुम मेरे काम आओगे लेकिन कहा है चलो कुछ काम है यह क्या मुझे इस ट्राइल रूम में क्यों लेकि आयो दस दिन बाद कॉलेज में ब्यूटी कॉंटेस्ट है और उसमें मेल जाज़े भी होंगे उनका टीस्ट कैसा होगा मुझे कोई आइडिया नहीं है तो उसके लिए मैं क्या करूँ इसके अंदर मेरे सारे ड्रेसे हैं तुम्हें कौन सा पसंद है वो बताओ कॉलेज में मेरे अलावा यह कॉंपेटिशन कोई नहीं जीच सता है एक्सपोज बने के लिए पैसे दिये थे ओजाओ ठीक है हम एक्स्टा सर्विस का तो एक्स्टा लोंगा यह द्रेस कैसा लगा बहुत अच्छी है दूसरी वाली ट्राइ करती हूँ और यह वाली कैसी है उससे भी बढ़िया है एक और ट्राइ करती हूँ यह द्रेस कैसी लगी बहुत बहुत एक्स एक्स तुम्हारी बोलती बन मतलब यह द्रस पैस्ट है यह द्रस उसक्स अ Curry आर मैं यह क्या सपने दिखने लगा अभी ख्लाइंट के साथ वंच्ण्रोल करना होगा कामपर गरना होगा काँ आ तुम फिर तेवर बदल गए प्रिया ये सब क्या है दिखाई नहीं देता खाना परोस्री हूँ ये लो यहां सबको सामर्दो जरा चावल देना अभी आई सामर्द मैं यहां क्या कर रहा हूं मुझे नहीं पता लेकिन तुम्हें तो पता होगा हर साल इस दिन वो गरीबों को खाना खिलाती है आज उसकी मा की बर्सी जो है मुझे इस तरह देखकर तुम्हें शौक लगा होगा ना मैं अपनी मॉम को बहुत मिस्स करती हूँ उनके लिए जितना भी करूं कम ही होगा मेरे डिलिवरी के टाइम थोड़े कॉम्प्लिकेशन्स हो गए थे डॉक्टर ने कहा कि हम दो नमेंसे किसी एक को ही बचा पाएंगे डाट तो मॉम को ही बचाना चाहते थे और मॉम मुझे बचाना चाहती थी इसलिए मॉम ने अपनी जान की गुर्बानी दे दी पैदा होते ही हर बच्चा रोता है और परिवार वाले हस्ते हैं लेकिन मेरे पैदा होने पर मेरे साथ पूरा परिवार होया था मुझे तुनका चेहरा तक याद दी उनकी मुस्कान भी याद दी मेरी वज़े से मेरी मॉम नहीं बचपाई मैं उनकी मौत की जिमेदार देख वाई में रोज किसी और के पैसे से पीना अच्छी बात नहीं होती हम भी किसी के शादि हरे गाराएं चाय Proper अब कुछ भी नहीं हो सकता कार्थिक जा रही हूँ पापा कभि नहीं मानेंगे जैसी वैच सोचो Bern select is a bring मैंने तुमसे ही प्यार क्यूं किया अरे ये मुझे क्या पता तुम बताओ दुनिया में इतने सारे लड़कें तो फिर मैं तुम्हारा वेट क्यूं करूं आम सोरी मैं जा रही हूं जैसी जैसी रुख जाओ लेखब इसे लव प्रॉबलम है अमें मदद करनी ची हैं जालोग अवाइँ क्या प्रॉबलम है उसका बात मेरे ले प्रॉबलम है अनौने क्या कहा शादी के लिए तयार नहीं है और यह मैडम जी पहले तो मान गय थी और अब ना बोल रही है पहले मेरे साथ भागने को तया पांच हजार में काम हो जाएगा पांच मिनस्ट में हो जाएगा मुझा इसके भाइट तुने यह घर बोला था सेवन बाई जी है या सी है मुझे याद नहीं अगर कोई लड़की किसी लड़के को पीच रहा में छोड़ देती है तो यही नंबर होता है पूरे शहर में फेमस पिलकुल सही कह रहे है लाव यह करते करते उसके बाप का नम क्या सुधाकर सुधाकर हां जो आए तुम लोग सब यहीं रुखना हां मैं उन्हें समझाऊंगा मैं उन्हें मढ़ाऊंगा अजरा तुई तो हाथ जोड़ूंगा पैर पढ़ जाऊंगा लेकिन आगा नहीं ब लागा लागा लोगा वेक अज़े बता ली था क्यों ठीडा है यह मुझे क्रिकेट नहीं आती है राजा क्रिकेट में ना पहले बॉल से और फिर बैट से खेलते हैं अरे मैं वैसा नियूंगा वैए क्या फर्क परता है मैं ज़िए बाप भाई ने हैं क्या बाप भाई क्य सुधाकर सुधाकर बताएगा अखिर अंदर हुआ क्या है उसने मेरे जवानी को निचोड करेंग दिया उसने मुझे कही बूद दिखाने लाइग नहीं जोड़ा जरा खुल के बताना क्या हुआ कहाने शुरू होती है जब हम यहां आयते हैं तर्वासा खटकट आता सुधाकर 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 आज तुम्हारी देदी यहां आने वाली है यह क्या पागलपन है अपने प्यार को साबत करने के लिए लोग यहां इतनी दूर आते हैं प्यार का दूसरा नाम ही पागलपन है यह उसका सबूत है छोड़ो उस बकवास को अच्छा मुझे तुम्हें एक बात बतानी है वो अपनी पहली किसकी प्लैनिंग कर रहे हैं य हमें उन्हें रोकना है हम काम्याब नहीं हुए न तो बुरे भासेंगे दिख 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 वागे है यह यह लोवर्स ने बनाया है इसलिए से स्पोर्ट को लोवर्स स्पोर्ट कहते है वाव आच यह तो बहुत प्यारा लग रहा है पकवास है किस नहीं करना चाहिए रोक पूने रोक जाओ मैं कुछ करता हूं है अटो बोल रहा हूं मोटा मार्केट का इंस्पेक्टर सिंगम अथ्टा माजी सतकली आईचा गावत आपको कौन चाहिए सर तेरा नाम बदिर है ना बदिर नहीं सर सुधीर है रांग नंबर का अने रोकना है आए अजिए कर ने जाए कमाओन अभी कमाओन अश्य कितना कश के हग मत करो मैं सांस निले पा रहा हूं अरे कोई देख लेगा हमें मेरी बात मानो मुझे लब बाइट को दे रही हो अरे प्लीज ओ क्या कर रही हो बेर अगर तुम ऐसा करती रही ना तो मैं बेकाबू हो जाओंगा देखो यह जगह सही नहीं है चलो यह से रुखो ना ओहो उन्होंने किस कर ली अरे देखो तो वो लोग जा रहे हैं अरे यार मुझे कितनी टेंशन हो रही है हफता भी खतम होने वाला है अगर हम उन्हें अलब नहीं कर पाए ना तो बतानी कितनी प्राब्रम हो जाएगी अरे सुनों टेंशन में तुम्हारी टेंशन मेरी टेंशन है कल वो लोग अलग हो मेरे जैसे स्मार्ट कोई देख रहे हैं आप एची क्या करना तुए चेन को अंदर डाल मैं इस गाम का सरबंच हूँ आप इतनी दूर ये बताने आए हैं अजाक बंद करो वरना अच्छा नहीं होगा अरे बाबा इतना पथर था और उस पर लिखकर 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 इसे इत चोटा बला दिया हम मैं और से नहीं करूंगा तुम शेयर के जोड़े या लुकाची भी लुकाची भी करने आते रहते हो संस्कृति के नाश करते हो और हमारे गाउं का नाम तक बलल दिया हम इसे बुलाते हैं लवर्स होट स्पार्ट सर आपको गलत पहुए हम लवर्स न रखी है यह रहां पमित लागा तुमारी शादी इसी वक्त करवाऊंगा अरे प्रिया प्रिया अब रहत हुआ एक शब भी मत बोलना जानते हो मैं कौन हूं शंकर पटेल की बेटी और देवा जी की साली देवा यह नाम तो जाना पेचाना लगा यह वही है मालिक इसने करने होगी और कोई रास्ता नहीं है इतना सीजिस होने की ज़रूत नहीं है सार आप बहुत अच्छी आदमी लग रहे हैं फिर मुझे समझ में नियारा आप लवर्स की शादी करवा कर रूने सवजा क्यों दे रहे हैं कि आपकी शादी कामयाब नहीं रही है पगड़ रही पहली वाइब जो थी ना वो तो एक साल भी नहीं टिकी मुझ फेरा के अपने माय कर चली गई मैं आपका दर समझता हूं आगे क्या हुआ दूसरी शादी करनी पड़ी फिर से शादी की वैसा होता तो अच्छा होता वो तो मेरे साथ ही रहती है अब लवस को शादी की सजा क्यों देते हैं अब मेरी समझ में आया लेकिन येकीन मानि हम लवस नहीं है हम तो दोस्त भी नहीं है तो फिर यहां क्या घास काते हैं हो तुम लोग आपके सर के गसम खाता हूं बेटा तू मुझे मेरे दिल की कह राइता है लेकर मुझे प्रूव करना होगा कि तुम दोन सर जी लवस इस तरह कभी नहीं जगड़ते ना अब तो आपको विश्वास हो गया ना ओके बाई करने का सबसे उम्मदा तरी का मुसीबत है तो तुम्हारी शादी करवा के रहूंगा अला सर जी सर जी सर जी एक और चांस दिजिए ना प्लीज ओके तिया प्रिया मुझे तुम से अपने दिल की बात कहनी है हमें मिले साल भर या महिना भर भी नहीं हुआ पर ना जाने क्यों ऐसा लगता है हमारा रिष्टा जन्मों का है ये सब मस्ती, ये खुशियां मेरे जिंदगी भर की मेमरीज बन चुकी है तुम मेरी हर सांस में हो मेरी हर धड़कन सिर्फ तुम्हारा नाम लेती है जब तुम्हें देखता हूँ तो लगता है कि सपना है जो मेरे लिए सजाया गया है जब पास नहीं होती हो तो तुम्हें ढूंडता हूँ तुम्हारे साथ आखरी दम तक नहीं छोड़ूगा तुम चाहो तो चानतारे सब कुछ तुम्हारे कदमों तले बिछा दोगा क्या तुम मुझे सिर्फ एक मौका दोगी अब क्या तुम हमें रुला करीद दोगा दम लेगा अंशोर इतना प्यार तो कोई किसी से नहीं करता यह तो बिल्कुल वैसी लवस्तोरी है जैसे लैला मजनू सलीम अनारकली पताया ना उन समका क्या हुआ टाइम वेश मत करो घर जाओ एए देख उस पतर के पीछे कोई आए जो लिपचिफ कर रहा है चलो लेए बैठो रुको रुको यहां क्यों लेकर रायों तुम्हारे साथ यहां थोड़ा टाइम स्पेन करना चाहती हूं अब में बड़ा मजाय पूल नाइट एंजय करेंगे रुके सर तुड़े इस हीपप नाइट यह द्रेस नहीं छलेंगे भीकाली लग रहे हैं जल चल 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 इस तर अदर द्रेसआख जी करते हैं यह मैम उके वी बोथ नीड़ेड़ के यह इस द्रेस कोट किया है यूनिफॉर्म पैन के पब में जाएंगे वाँ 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 इस बक्वासे ड्रेस के लिए वो लोग रेंट लेते हैं 2000 वो भी सिर्फ एक घूटे के लिए तुम जैसे अमीरों कोई अच्छी तरह लूटते हैं ए मैं द्रिंक नहीं करती हूँ वैसे भी यह तुमारे लिए नहीं है किया वाँ तो है आज मैं कितनी खुशूप कैसे जाहिर करूं कुछ समझ नहीं आ रहा पेट में गुद्गुदी सी होने लगी है गुद्गुदी मतलब तुम्हें समझ नहीं आ रहा एक अलग सी केक लग रही है ये पियो और केक लगेगी ये बात है ऐसा तो कुछ नहीं हुआ दोस्मेट इंदिसार करना होता है ऐसा रोने लगेगा वेटल चार पैग और लाना ये कहां गई अरे रुक जाओ यार आप कहां जा रही हो अरे सुम्हें प्यार के बारे में कुछ पता लिए तुम्हें चड़ गई है चलो में घर चोड़ देता हूं यहां क्यों बैट गई होता है चलो में साथ चलो नहीं चलो मैं तुम्हें चोड़ देता हूं अरे यह तुम्हें क्या कर रही हो यार लव कितना मस्यदार है अरे रुको तुम्हारी प्यार की बात कोई नहीं समझने वाला यहां सब डवल मिनिंग लेंगे अरे तुम्हें कोई अब बाइक पर बैठो प्रिया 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 मुझे पता है तुम बदल चुके हो इसलिए कोई बात नहीं कैसे कैसे पता कि मैं बदल क्या हूं आज पपका बिल तुमने बढ़ा है ताइंस अभी आज की रात में कभी नहीं बूलूगी गुद नाइट गुद नाइट गुद नाइट ओ यार एग वोट सिंफनी रिजॉट जाना है बहुत दूर है दीदी कितनी खुश है फिर उन्हें अलग क्यों करें नहीं उन्हें छोड़ देते हैं अभी को फोन करके बता देते हूं अफूर कहा है पूर कहा है पूर कहा है क Ira मोरा 11 बजेल माडम वyu द१ Uhr यार को दीदी कहा है भूर तुम्हें कितनी बार फोन किया वो रिजॉट आ चुके हैं अभी तुम्से कुछ जरूरी बात कहनी है जरूरी बात बाद में मैं अपना काम कर लो ओकी बाई बाई अभी मैं पे करती हूँ प्लीज प्लीज नहीं मैं पे करोंगा इसमार मेरी तरफ से अरे ये मुझे तुमने क्या समझ रखा है सुधिर तुम्हें मैंने उस दिन किस क्या कर लिया तुमने मेरा क्यारेक्टर है लू समझ लिया और सोचते हो जो मन में आएगा वो करोगे क्या मैं एक चीप लड़की लगती हूँ पुझा यह भेरी पर्स में कैसा है मुझे नहीं पता सार नमस्ते रून बुक करने वालों को एंट्री फिस नहीं लगती सार यहाँ पुलिस का टेंशन नहीं है आपने फोन करके मुझे परेशान कर दिया मैंने? कोई डिश्टर्ब नहीं करेगा सार टेंशन मत लीजे फूल एंट्वाइ कीजिए आये सार हमारी आने से पहले तुमने सारी तैयारिया कर रखी है यह क्या हो रहा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है पुझा विएएज Online Гब कर गया अभी प्रीया सक्सेश तुहारे तूट गया यह। कौड अभी तुमने सब गर्बर कर दी दिल तोड़ते वक एक बार भी दर्थ का हैसास नहीं हूआ तुम्हें नहीं है किसो फैलिंग नहीं है तुम्हें पैसे मेरा नहीं पएसे मेरा काम थे के लिए भी नाटक करते हो तहां जिन्दगी भर ऐसे नाटक करते रहोगे लिमिट क्रॉस कर रही हो तुम मेरे बैलेंस पैसे दो और निकलो यहां से तुम में तो फिलिंग स्टाम की कोई चीज ही नहीं है यह लो मेरा डेबिट पर्ग प्रिया इसका पिन नमद नहीं बताया यह नहीं बतलेगा दीदी है हमारा प्रेक अप हो गया है तुम्हें तो कोश्च होना चाहिए हम अलग हो गया है तुम्हें और कोशिश करने के ज़रुत नहीं मेरा प्यार हार गया यहीं मेरी किस्मत है तुमसे कुछ कियाना था प्लीज मुझे कुछ देर के लिए अकेला चोड़दो अब ही तुमने सब करवड कर दी तुम आपस दिल भी नहीं है दिल भी नहीं है नाटक करना मेरा नहीं तुम्हारा काम है तुम इंसान नहीं हो एक पपेठो एक पपेठो प्रूप्या बीड़ आपस्तुम अपस्तुम आपस्तुम आपस्तुम आपकर गापस्तुम बेटी प्रिया यहां क्यों सो रही हो तुम अब देखो ना यह लेटर मुझे रूम में मिला तुमने मेरा रिडिंग ग्लास देखा किया उसके बगार मैं यह पंड नहीं पा रहा हूँ बेटी नहीं देखा डाद अचा ठीक तुम ही ज़रा इसे पढ़ दो दीदी यह लेटर छोड़कर भाव गई है क्या हुआ बेटी आप पहले बैच आए डार बैच आए क्या हुआ बात क्या तुम इसे पढ़ क्यों नहीं रही है पढ़ती हो आप बैच आए ना एक मिलिट अभी आई अभी से क्या हो गया बहा गई दीदी तुमने बिल्कुल सही काम किया वड़ना मैं जिन्दगी भर अपनी आपको माफ नहीं कर पाती हापी मैरेड लाइफ दी मैं यहां कोई भी रीजन देकर मैनेज कर लूँगी दीदी एक ज़रूरी बात बाहर अभी जैसे छोलर होते हैं उनके चाल में गलती से भी मत आपस ना और मेरे लिए उसने ये लेटर छोड़ा है यह चलो उसे ढूंड़ते हैं रुग्जा उसे कहीं भी ढूंडने की कोई जरूरत नहीं है उसने जिस वक्त इस घर से बाहर कदम रखा उसी वक्त वो मेरे लिए मर गई मैंने तुम से वादा किया था कि मेरी बेटी तुम्हारी बीवी बनेगी और मैं वेवादामों करना बेटी प्रिया तुम भी किसी से प्यार करती हो क्या मैं किसी से प्यार नहीं करती डाद फिर अगर तुम्हें कोई अतराज ना हो तो तुम देवा से शादी कर लो ठीक है ना जैसी आपकी मरसी देखा देवा मैं एक बर जुबान दे देता हूँ तुसे हर कीमत पर पुरा करता हूँ हलो दीदी अरे तुम हो कहा ना व्हारव रहाई हो सिंगपूर में वैसे डाड़ी केसे है ठीक ठाक ही है तु चली गई तो मेरी शादी अब जी जाजी से करवा रहे हैं तू हमेशा कहती थी ना उनसे शादी करने वाली लखी होगी ना यू आ लखी इवैसे डाड़ी की मुझे बहुत याद आ रही है जरा कुंसे बात करवा देगी डैट फोन हलो मैंने जो आपका दिल दुखाया उसके लिए सौरी डैड़ी टाइम पर टैबलेट्स ले लीजेगा और ज्यादा टेंशन मत लीजेगा मुझे पसंद नहीं आएगा और रख दो येलो सब सुनने के बात काटने का फाइदा अभी अभी कहाँ को या है अभी लड़की दस बार कह रही है कि उसका नाम स्वाति है स्वाति है फिर तुने प्रीया क्यों लिखा आजकल तेरा काम पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं है पता नहीं क्या हो रहा है तुझे मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है उस लड़की ने क्या जादू कर लिए बस बहुत हुआ इसका जवाब ढूंड़ना ही होगा तब तक तुम लोग समालो अरे जहा जा रहा है तु हाई प्रिया तुम से कुछ बात करनी है हमारी डील करतम हो चुकी है डिस्टब मत करो डिस्टब मैं नहीं कर रहा हूं तुम कर रही हो अट समझ में नहीं आया तल फिम देखने गया था आशूम कॉमेडी थी उसमें सब लोग फिल्म देखकर हस रह थे शिवाए मेरे मैं त कितना एंजॉय करती और बस ये सोचते सोचते फिम खत्म हो गई लाइफ में तो जैसे इंटर्टेन्मेंट खत्म ही हो गया है ना मुझे नीद आती है ना मैं काम कर पा रहा हूं हर वक्त बस तुम्हारे बारे में सोच रहा हूं मेरी ऐसी हालत देखकर मेरे फ्रेंड्स ने कह मुझे लव हो गया है अच्छा अब मेरी फिलिंग्स के बारे में सुलोगी आइट यू चला मेरे रास्ते से हड़ जाओ तुम मैं कौन सा प्यार करता हूं जा जा चलो हवाने दो तुम्हारा ही बैड लग है मुझे मिस्स कर दिया जाओ बेबी कहां तक जाओगी एक ना ए नहीं पर फैसला होकर रहेगा शर्माव मत आई लव यू पोल दो तुम्हें गलत फहमी है कि यह प्यार है तुम प्यार नहीं कर सकते तुम्हें तु बस ब्रेक अप करना आता है तो तुम्हारा मतलब है यह फिलिंग प्यार नहीं है प्यार का तो कोई चांस नहीं है साथ तुम्हारे साथ घूम फिर क्या लिया, तुम्हें गलत फेहमी हो गई है, मुझे जो तुम मिस करते हो, साथ घूमने की खौहिश रखते हो, यह प्यार नहीं इंपाचुएशन है, दर असल तुम्हारी गलती नहीं है, मैं हूँ ही खुबसूरत, मुझे देखकर अच्छे कि नियत कि सजाए, तुम मेरे बार में सोचती क्या हो, मैं तुम्हें कोई चीफ सा लगा नजर आता हूँ, मैं तुम्हारी ब्यूटी से प्यार करता हूँ, तुमसे प्यार नहीं करता, तुमसे मैंने पेट्रोल के पैसे क्या मांग लिये, तुमने तो क्याक्टर साटिफि लेकिन मुझे लगता है यह प्यार है बहुत बड़ा कन्फिजन है यार ठीक है हम दोनों इसे एक को सावित करना होगा तभी यह कन्फिशन दूर हो पाएगा जो करना है करो गुडबाई अरे बाबा भाग क्यो रही हो तुम्हें प्यार करने के लिए थोड़ी न कह रहा हूं हेलो एक मिट रुको मेरे प्यार को गलत सावित करो अच्छा है ना फिर तुम अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते है पिली एवर आफ्टर लेकिन अगर प्यार हुआ तुम्हें छोड़ूंगा नहीं वह क्या है ना तुम जैसी प्यारी लवर को मैं मिस नहीं करना चाहत उपस्टोन लुशन मैं अवर कि नहीं करते हैं कर दो घड़ बहीं बांतर केंठिक मेरा लीं है पैसे का टेंशन मतलो एक लाग रुपए दूंगप कंट्रोल मेरे भाई तुझे पीने का मन्ता हीक लाख पर मिलेंगे, सोच नहां इस बार उसके बाप को तो छोड़ मैं तेने लिए उस लड़की को उठा कर लिया हूँगा I knew it Thanks, भईया Thanks, भईया तो यह कॉमसे अरे सुन, जल्दी से जैग को फोल लगाओ, बोल यहाँ आँ इस टाइम पर वो मैडम कहा पर होगी तेरीस पर गाना कहा रही होगी भईया तो देख, म्यूजिक स्टार्ट हो चुका है मैं उसे उठा कर लाता हूँ तो यहीं रूप तेरे प्यारे के निवानी हो गई हूँ मैं मुझे एक बात पता हो तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो ना इतना कि तुम्हारी सांसों में खो जाने का मन करता है बाप रे बाप रे बाप तुम तो कोई मामुली लड़की नहीं लगती हो तुमने तो जो कल रात मैंने चड़ाई थी वो भी उतार दी है तुम्हे किक मारने के लिए मुझे पहले खुद को किक मारनी पड़ेगी एक पंदा नीचे खड़ा है जो तुम से बे इंटहान महबऩ करता है सोच रहा है कि तुम यहाँ म्यूजिक सुन रहे और उसे याद कर रही हो लेकिन तुम तो यह किसी और के साथ रासे का खेल रही हो तुम तो मुझे धमकार ही है आज तुने उसको धोका दिया और इसकी बहों में है और कल तु किसी और की बहों में जाएगी और परसों किसी और की बहों में मैं तेरे बाप से तरी कंप्लेंट करूँगा तुम मेरी साइट छोड़कर उसकी तरफदारी कर रहे हो तुम नहीं जानते इसमें बहुत दम है टायरिस से यहां तक इसने मुझे सब कुछ अच्छे से समझा दिया अब तू भी समझा मेरी भाई यह समय नहीं जानता भाई तुम उसे कैसे भी समझाओ मुझे वो चाहिए मैंने तो पीर खीती मुझे ज्यादा पता नहीं चला इसका सोच क्या होगा अंदेर आखिर हुआ क्या था डिसकुशन था बिना शब्तों के इससे हमें क्या सीखना चाहिए अड्डा के अलावा हमारा कोई फ्यूचर नहीं है तु वीडियो शूट करेगा और मैं साला अब बाप को अड्रो लिख शाया ना मुझे पता यह नहीं था भाई इस बार शादी हो गया नहीं है बहुत टेंशन हो रही है तुम लोगों की शकले की उत्री हुई है भाई के साथ जो हुआ उससे हमें खोश और चाहिए यहलों कहाओ खाओ ना अरे मिठाई खाओ भाई मिठाई का हो भाई आरे क्या हुआ मुझे मार क्यों रहे हो एए मैं यहाँ टेंशिन में मर रहा हो और तू सब को मिठाईयां बाट रहा है लगता है टाइमिंग गलत हो गई यह क्या भाई आप गलत समझ रहे हैं आपने कभी मुझे समझा ही नहीं क्या आपने पुछा कि मैं इनको मिठाईयां क्यों खिला रहा था क्योंकि आपकी शादी प्रिया मेडम के साथ हिक्स हो गई है मुझे शंकर पटेल की ताकत चाहिए उसकी बेटी नाए शंकर पटेल की पावा अगर वो भी किसी से प्यार करने लगी तो मैं तुम में से किसी को जिंदा नहीं छोड़ू आपको पता है वो आपके बारे में क्या सोचती है मेरे देवा कमपनी के आजय गन गन है शूट आउट के विवेक शॉबर आया है यह पूरी तरह समझ गया है आपको समझ में नहीं आया लेकिन वह लेकिन नहीं प्रिया मेडम आपसे बहुत प्यार करती है भाई लेकिन मु पीं चुका हूँ लेकिन किक नेहें जिल रही है, जाता हूँ आपके किसे मिलेगी, वह कौन है, मैंने पुला लिया उसे अजा जा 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 जा, यही है रेश्मा, अंदर आ जाओ . चलो किसी तरह से मेनेज कर लिया हेलो अभी मैं प्रिया की फ्रेंड बोल रही हूं हाँ बोलो उसकी शादी उसके जीजा से फिक्स हो गई है पीछ में मत पड़ तू से जिस्टरब करना बंद कर बाइड अभी को मैंने समझा दिया है सब ठीक है डॉन्ट वारे टच में हो उसके साथ सिर्फ फोन पर प्लीज उसे एंटेटेन मत करो हटा उसे ओके ट्राय करती हूं हाई प्रिया हो गया सत्या नाश कॉलेज गंडिन तो मस्त है अचा सुनो आज सिक्स तु नाइं तुम क्या कर रही हो फ्री है लेकिन क्यों अरे वा तो मूवी का प्रोग्राम कंफर हुआ यह रहे टिकेट्स देखा तुने मूवी के बहाने फिर से यह मेरा अडवांटेज देने की कोशिश कर रहा है इससे यह लव कहता है हेलो लव कंफर्म होने तक मैं कोई अडवांटेज नहीं लूँगा फिर यह टिकेट्स किसलिए यह टिकेट्स तो तुमारे और तुमारे फियॉन से के लिए है ऐसा क्यों बहुत सिंपल है तुम उसके साथ दिन देखने ज जाएगा मैं मूवी देखने चांगे अरे वाह यह तो वही कर रही है जो मैं कह रहा हूं बहुत अच्छी बात है अब आएगा मजा वाई पिंगी वाई अरे वाई इसने तो खुझ से दूर जाने का मस्त आइडिया दे दिया है अब देखना अग्या की क्या होता है है जो कर आया पिरंगा है इतर रहो लगता है फिर कुई डाउट हुआ बाई क्या बात है बाई बोले यह एक बात सच बता कौन सी बात वही कि प्रिया किसी से प्यार तो नहीं करती अइधि मैडम किसी से प्यार नहीं करती अहां क्या हुआ भाई उस दिन तो तुने बताया था कि वो मुझसे प्यार करती है मैंने सच कहा था भाई आपसे प्यार करती है कसम से लेकिन वो मुझसे बात तो नहीं करती ना फोन करती है ना मूवी के लिए कहती है लंज या डिनर कुछ मांगती भी नहीं प्रिया हालो देवा जी हां प्रिया आप मेंने साथ मूवी देखने चलेंगे तो निकल पड़ी हालो एक मिनिट हां प्रिया यहां सिगनल थोड़े खराब है मैं बाहर जाता हूँ क्या बात है प्रिया कि आपके साथ मूवी देखने जाए ठीक है प्रिया मैं रेडी हो कर रहा तो लगता है इस गुंडे के शादी इस बर हो जाएगी क्या का तुने कुछ ने भाई मैंने का गाड़ी ट्रैक पर आजाएगी ट्रैक पर है क्याया है है तो हाटी तो न etiquोलि कमार है त्मार तेरी बामार है जोडी तेरी मेरी बेमिसाल तो औरे मिलके करे दो मार ळो बिलो बिलो को बिलो को सेशन पर खड़ी जरा सिगनद तो कुछ हमें टिकेट्स देकर भू नहीं आया होगा इसे दो होई नहीं सकता यहीं कहीं होगा इसे मज़ाचा खाने पर इसे अच्छा मौकाने मिलेगा दिवाजे यह गाना कितना रोमेंटिक है ना बहुत अच्छा है हाँ बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है लाँ बहुत अच्छा है बहुत अच्छी अक्टिंग करती हो लेकिन तोड़ा सा ओवर हो जा रहा है पता है तुम दोने को साथ देखने वाला क्या सोचेगा बहुत गुस्सा होगा जेलसी तो इतनी होगी कि मैं क्या बता हूँ लेकिन तुम्हें उसके साथ देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कोई नेगेटिव फिलिंग्स आहीं नहीं रही है यार तुम दोने इतने फ्रेंडली तो हो ही सकते हो ऐसा लगता जैसे बचपन के दोस्त हो तुम्हें किसी और के साथ देखकर मुझे डाउट क्यों नहीं होता अरे मैं तो तुम पर भरोसा करने लगा और जान लो कि इस पूरी दुनिया में अपनी महभूबा पर एक आशिक ही इतना भरोसा कर सकता है कहीं मुझे सच में प्यार तो नहीं हो गया ऐसा क्यों होगा दूसरा पहलो भी सोचो अगर तुम्हारी बेहन की फ्रेंड मेरी जगे पर होती तो तुम क्या सोचते मेरी बेहन की फ्रेंड मेरी जगे पर होती तो तुम क्या सोचते मेरी बेहन की फ्रेंड डाउट नहीं करता उस पर भी ऐसे भरोसा करता तो उससे भी ब्यार करोगी क्या लेकिन शो शुरू हो गया बाई यह लव भी ना आपने अकल नहीं है क्या बाई अपने प्यार को सिक्योर करने के बजाए यहां सरे आम नाच रहे हो बस्तिक कर रहे हो प्यार को सिक्योरी तो कर रहा हूं इसलिए तो फिल्म देखने गया थे उस समय भी आप इस तरह ही चेला चेला के जवानी ऐसे डांस कर रहे थे नतीजा क्या हुआ सिनिमा खतम हुआ वह भाग गई इस बार ऐसा कुछ नहों इसलिए इस बार ट्वाए यह क्या है मैडम की कॉ इसका मैं क्या करूं इसमें सबसे ज्यादा कॉल आया उस नंबर पर हम फोन करेंगे अगर बॉइफ्रेंट का शक हुआ उसके खबर लेंगे अहीं कहां गए हैं इतनी तारीफ मत किजिए शरम आती है इन नंबर्स पर फोन करते हैं चलिए मेरे साथ येलो भाई एक नंबर ह है जिस पर रोज तीन चार बार फोन किया है अगर दुबारा उन्हें फोन किया ना तो तेरे टांगे तोड़कर तेरे हाथ में दे दूंगा कौन है तू जो मुझे अपनी बेटी को फोन करने पर वार्निंग दे रहा है कौन था आपके ससुर्ष एंकर पड़े भाई भाई माप कर दीजिए तू मेरी हल्प कर रहा है कि बेंट बजा रहा है मुझे गल्ती हो गई भाई आपका फोन आया हलो सुनो देवा मुझे किसी ने फोन करके वार्निंग दी है उसका नंबर मैं तुम्हें अभी भेज रहा कर सासुर्जी के सामने भाई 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 दूसरे पेश पर एक नंबर है वह घंटों तक उनसे बात परता रहा है नंबर बता नंबर बता नंबर से कोई ठकी लागता है अलो एई प्रिया मेडम को पैचानता है वो भी मुझे पैचानती है वैसे तुम कर बोल रहे हो सुनले प्रिया मेडम के साथ घंटों तक बात करता है न ठीक नहीं है अरे, बच्चों को माबाप फोन देते क्यों है, बात करने को, इसलिए हमें रोकने का हग किसी को नहीं है, तुझे जिन्दा नहीं रहना है क्या, तु ये वार्निंग किसको दे रहा है, मेरा अगर इगो हट हो गया न, तो जो कुछ भी होगा, उसका जिम्मेदार मैं नहीं, द्मातिस खोगा, ये वार्निंगे हम बाद में खेल लेंगे, प्रिया का फोन आ रहा है, कट कर दिया, ये कौन है बाई, मुझे कहता है कि बाद में ओर्निंग देना, अब तुम कॉल बाद करना, उसे मिस्कॉल देना, जब वह फोन करेगा तब वार्निंग देना, बहुत बात हुई है जब मैंने उससे बाते की ना तो मुझे कंफॉर्म हो गया के प्रिया मेडम उससे फ्यार करती है उससे दुबारा फोन कर तू पता लगा कि कौन है वो और बार दे उससे विया का फोन बज रहा है लगता है यहीं बूल गई क्यों कर दिया छुछ ने फंक्षन के लिए वाल फिकस कर दिया detik कौन है हलो फोन कट करने के लिए नहीं होता है बात करने के लिए होता है अगal देवाची उठाते तो तुम्हें कट कर देते किसी का डर नहीं है मुझे वो फोन पर मेरा नाम देखके डर गया होगा और कट कर दिया होगा अच्छा सेफ साइट रहने के लिए मैंने तुम्हारा नाम कस्टमर केर सेव किया है इसलिए आज तुम बच गए अहां ऐसा तुमन नहीं आई तो इतना बता देता हूँ एक लव मैरेज नहीं हो पाएगी मेरी वज़े से लव मैरेज जुक जाएगी क्या बगवास कर रहे हो तुम आज आओ बताता हूँ बाई पर अभी इतना टेंशन देता है कि बिना जिम के भी स्लिम रह सकती हूँ हाई प्रिया अरे वाट क्या बात है तुम तो टाइम से पहले या गई तुम्हारा एक्साइटमें दिल में भी कुछ कुछ होने लगा है लव मैरेज मेरी वज़े से लुक जाएगी ऐसा क्यों का तुमने ता कि उन दोना कि शादी हो जाए अभी क्या कर रहा है ठीक से ख़ क्लाइंट है तो फिर है कोशिश मत करो जो तुम मेरे बारे में जानती हो और ये एक दूसरी दुनिया है जो इससे अलग है यह मेरा अड्डा मैं यहाँ शादिया करवाता हूँ और आज मैंने वह तुमें लाइव दिखाने का प्लान किया है दोस्तों अप्डिया और तू पहला प्रोग्राम तुम्हारा साला तुम्हारे पैसे निगाल यह पांसो रुपे से क्या होगा एक हजार रुपे अरे बाई यह क्या है पांसो की बाद वह जार मंग रहे हैं साला जीजा मिलकर सेटल करें अधू यह प्रोब्लम है इसकी हाइट इसकी बॉड़ी देखो बाल में थोड़ा प्रोब्लम है तेरी शादी कहीं और कलवा लोगा जलो यह को ने वाई यह तुम्हारी तरफ से इसे भी पैसे देने दूले राजा मैं तुम्हारी शादी दोनों की जोड़ी कमाल है क्या च्वाइस है सिस्टर अगे क्या है अगे का प्रोग्राम अंदर है रुख जा एक बात समझ लो हम यह शादी दो रिवाजों में करेंगे चलो इधर ही शुरू है अरे ज़र देखो खुद को बच्चों की तरह क्या आपस में लड़ रहे हो पेमेंट में से 200 अड़े कट चलो बचनी करूँगा अब शांति से शादी कराओ हम डेखो प्रिंड नमस्ते नमस्ते ही विट्नेस में साइन करो है कि हां करेंगे तुम्हें कुछ अंदाज आ है मैं तुम्में क्यों बला है यहां साइन करने के लिए एक फ्रेंड नहीं आय तुम लग जा सकते हो अब यहादी हो चुकी है अब तुम लग जा सकते हो अब यहीं को और अरुन धटी नश्रत देख के आगे बढ़ो मुझे तो पर कुछ भी नहीं दिख रहा चेली कुछ दिख नहीं रहा अरे किसमत का तारा कहा गया है हावा की वजह से नीचे किर सारे अरेंजमेंट्स रॉकिंग है पहले ही बहुत शॉक लग चुका है क्यामरे की तरफ देखो भाई स्माइल स्माइल मुझे चिडा रहा है अब तारा रेडी है जरा ऊपर देखो ओके लेक्स प्रग्राम बढ़ों का अश्रवाद लेना है बुड़े को बुला किला इसक अदि के बाद बढ़ों का अश्रवाद देना बहुत जरूरी है जा आश्रवाद ले लो जिन्दी बर नशे मेरो प्यार में हमेशा मधोश रो प्याले में कभी खतम ना हो ओले फाइफ हंड्रे कौन सब रहां पीते हो जरा हैल्प करना बहाई नेक्स प्रोग्राम पूरे बाराती बैंड पर नाचेंगे पैसे दिये हैं अब तुम्हें किसका इंदजार है चलो बजाओ कोशिश तो दिल से की थी अगर कोई कभी ले गई हो अई बहुत मज़ा आया बहुत मज़ा आया देखा तुमने यह मेरी छोट इसी फैमिली है यह रेजिस्ट्रेशन ओफिस मेरे अंकल मेरे फ्रेंड्स यह पंडित सब लोग और फ्यूचर में तुम्हें एक चीज देनी थी यह लो अगर मेरा लव फ्रूव हो जाता है और तुम राजी हो जाती हो तो इसे अपने साथ लेकर आ जाना हमारी शादी भी यहीं इसी जगह होगी और अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसे फाड़ कर फेक देना तो वो शुब काम मैं अभी कर देती हूँ अरे इतनी जल्दी क्या है थोड़ा टाइम दो या डरती हो कहीं तुम्हें मुझसे प्यार ना हो जाए ऐसा कुछ नहीं होगा एक दिन जरूर फाड़ूंगी तो ठीक है इससे अपने पास रख लो मुझे पूरा भरोसा है एक दिन तुम जरूर बदलोगी वक्ती का आज के लिए बस इतना ही हम कल फिर मिलेंगे बाइए बेवकोफ हमें ब्लैक नहीं वाइट कोएंट चाहिए अब तक तो उसे ढूंड रहे था बस आज ही थोड़ा रिलेक्स हुए है मालकीन आपके लिए पार्सल आया है बार्सल आपके तो आपके लिए बाइख रावरालों कि तरिया आपके नहीं थावरालों कि लिएख तो और दोलावरालों के लिए खु कि अटमने व्लिए लिए और दोलिए लिए? पिंकी ने बताया तुम्हारी तवित खराब है, पताया तब से किसी का में मेरा ध्यान ही नहीं लग रहा है, इसलिए ये सब भेज रहा हूँ, तुम सोच रही होगी, मैं अचानक इतना ओवर्याट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि छोटी-छोटी सी बातों पर ऐसे रियाट करन बंदा होती, तो वो भी तुम्हारा इसी तरह ख्याल रगती, तू उसके प्यार को एक दिन जरूर मान जाएगी, ऐसा मुझे डाउट होने लगा है, ए चुप कर, ऐसा कुछ नहीं होगा, टूंट प्रस्ट बॉस, तर दिल कहता है, वो भरोसे किलायक है, यही हमारा विकनि हमें तो बस थोड़ी अदाय लिखाने की जरूरत है, आम शूर, वो नहीं रूखते हैं, कि ऐसा मौका मिलता है, फिसल जाते हैं, अगर तुम को हो, तो मैं उसके ट्राई करूँ, ऐसा क्या करो कि, फोन करके उससे बुला, वो तुमें छोड़ कर मेरा दिवाना हो जाएगा ऐसा क्या, हाँ हाँ, ट्राई करते हैं, देख देख वो आ रहा है, देखा तुने, ये कभी खाली हात नहीं आता, अगर कुछ नहीं रहा, तो कंसेप्ट तो होता ही है, तुम सब यहाँ हो, हाई, हाई, पार्टी में इन्वैट करने के लिए थांक्स, यो वेलकम, प्रिया, ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ, अब ये क्या है, हास्पिटी जाकर मैंने सारे टेस्ट करवा लिया है, इस हेल्थ रिपोर्ट से तुम्हें मेरे सारे बैड हैबिट्स पता चल जाएंगे, अपनी सारी गलतिया मैं तुम्हें बताऊंगा, और उसके बाद जब तुम तुम्हें मैंच नहीं होते वो भी देख लो, डिसिजिजन लेने में असानी होगी, देखते हैं, अरे इतनी सारी बता लिए अलिक आद्मी के लिए, हाँ बस, इस शहर में अकेला हूँ, नहीं मेरे पास कोई कंपनी है और नहीं कोई फ्रेंट्स, ऐसा क्यों कहते हूँ हम ह आप लोग भाई, कंपनी देंगे, क्यों नहीं बॉस चलो मेरे फ्लैट में चलते हैं अब इस वाल के रखना, तुम लोग रिलाक्स करो, मैं टेच अप करके आता हूँ, अब अब मतलब क्या अरे फ्रेश होने गया होगा, गल्दी से टेच अप बूल दिया होगा, को ट्रैप कर सकता है, कोई इसके जैसा बे उड़ा ही रहा होगा, जो उसके ट्रैप में आगे होगा, लगता है कोई आइटम है घर में, यह तो वह है यार, इसके लिए ठीक नहीं लगते हैं, वाव, अब क्या करेंगे, करने क्यों होगे, रिस्पेक्ट दे रहे हूँ, अर हमारी बेंट बजा देगाई है, हाई गाइस, कम ओन फ्रेंड्स, इस दिन भाग गए थे न, उस दिन मुझे बहुत कुछ करना था, लेकिन करने ही पाई, अकेली थी न, लेकिन आज पुरा गैंग है, कम ओन गाइस, बात करें क्या उसे, वह बात नहीं करें है, जल्दी बत तुम लग कबबें क्या कर रहे हो, बाहर हमें कोई इझसा से जीने नहीं देताना करंट क्यों नहीं है घर में इन्वर्टर जो है वैसे यहां करंट की जरूरत क्या है मुझ में है करंट मेरा बॉडी हिल रहा है चल जा यहां से है मैं बस अभी आई डाले है इससे मुझे मारना अभी तोड़ा जोर से मारना थोड़ा ओर चुछी कितनी होट बैक है तुम्हारी राजा बास आजा राजा पिंक पिंक पिंकी पिंकी पोंकी तेरा बाप पाइक टॉंकी तुस्टाई तो मेरा मेचिग शर्ट लेले और यहां मैच मत खेल और जाओंगा अच्छा आउट हो जाएगा एक इन्ट फोट तेरे फ्रेंड को पहली बार बताया था, मैच कैसे खिलते हैं, और अब तेरी बारी है, ओके, समझ गया ना, मुझे अपने पैरों की दासी बना ले, पैस आओ ना, आजाओ, आजाओ, आजाओ ना, लिपस्टिक लगा लोगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूगा, ठीक लगा अहाँ, अरे यह क्या क्रॉप लिपस्टिकी तो लगा रहा हूं, अपने होठों से, अथ नहीं, आफ जो खेंगे, वो हमें जुनी भाही तुर्णी साइनिया है, यह जो परके, इस पहले कि पासादे भाग लेकिए, आध भुआइए, पालत बच गया है, इससे पहले कि वा मुझे शादी की स्पेशल डिजाइन्स देखनी है हाई क्या बात है आज कल बहुत बिजी हो शादी की तैयारियां कर रही हो पहले प्यार तो कनफम हो जाने दो कुछ खास नहीं सूट नहीं कर रहा है ये वाला खास अब कर आद लुढ में थोड़ी देड़ में वेड केजी सें वेट जी हम दोनों के बीच में प्यार तो नहीं ऐसा मत पूछना क्यूंकि ऐसा कुछ नहीं है मेरे प्यार को लेकि माजाग मत करो थास हो गया हूं कर भीत उल्चा नसीब वाले कि देवा जी के आदमियों को तुम नहीं मिले वरना ये प्यार व्यार का बुखार उतार दे थे ये आइडिया तो बहुत बढ़िया है उसकी आदमी जब मुझे मारेंगे तब देखते हैं तुम्हें तकलीफ होती है या नहीं लब का भी तब पता चल जाएगा लगता ये प तुम नहीं बुलाओगे तो वो आएंगे नहीं रोज फोन करके वार्निंग दिया करते हैं मुझे चल अब मैं ही उन्हें बुला लेता हूँ अभी नो ओहो ऐसे स्टूपड मत बनो प्रिया मेडम को जो परेशान कर रहा है ना उसने फोन करके हमें बुलाया है अब तक क्य अगल तो तुम लोगों जो बिना हत्यार लिए मुझे यह मारने चले आए हौकी स्टिक्स और रोट्स लेकर आओ मेरे भाई अरे तुम्हें खत्म करने के लिए उसके लिए मेरा स्टाफ ही काफी है चुटके में खत्म कर दूँगा इससे कहते हैं दम तुम और तुमारे ज दर के रहे हो यार आजाओ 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 अब हम क्या करें दूसरा प्लान है क्या है बाई चलो बागो यहां से अरे कहां जा रहे हो खलास तो करो मुझे तरे के यह प्लान भी फेल हो गया यह अचानक प्रिया कहां गया वो गया तो वापस आगे हम दर कर बागे नहीं आज तो तुझे खत्म करके जाएंगे देख हत्यार लेकर आए हैं आजओ भाई आजओ मैंने तुमसे पहले ही कहा था कोई रहम मत बरतना और सुनो अपने हत्यार का सही इस्तमाल करना इसे मारो रही क्या बात क्या सूपर माइड क्या मारा यार रंगा बहुत से कह दे न की तनका पड़ा दे है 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 अ कोई किसी को ऐसे मारता है क्या लिग ले है से है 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 इनकी आदतों ने उनका लिवर और लंग खराब कर दिया है शादी के दस साल बाद भी आगको ये बात पता नहीं चली है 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 ये दय है वो कभी नहीं आएगा फर्स टाइम ऐसा लग रहा है कि उसे लौट आना चाहिए हुआ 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 बैट जाओ मुझे पेशेंट जैसा फील मत कराओ ठीक होने के बाद ही उन्होंने मुझे छोड़ा है मैं हॉस्पिटल से डिरेक्ट यहां आया हूँ तुम रिलाक्स होके बैठो हुआ प्रिया समझने की कोशिश करो बहुत मार खाया मुझे भी पता है तुम्हें भी पता है मुझे मार खाता देख तुम्हें इतनी तकलीफ हुई कि तुम सह नहीं पाई अब तुम ही सोचो मैं तुम्हारे अलावा किसी और के साथ हैपी जिंदगी कैसे गुजार सकता हूँ और अब ऐसा लगता है यह दिल धड़कता है तो सिर्फ तुम्हारे लिए यह प्यार नहीं तो और क्या है प्रिया लेकिन प्रिया इसका दूसरा पहलू भी हो सकता है ऐसा और किसके लिए हुआ है मेरे साथ फ्रेंड्स करेक्ट है फ्रेंड्स के लिए भी तो मैं ऐसे मार खा चुका हूँ तो फिर ऐसा क्यों लगा कि ये फ्रेंड्शिप नहीं है, सिर्फ लव हो सकता है ठीक है, मैं फिर से सोचता हूँ भाई, चल घर ले चल मुझे अंदर क्या ढून रहे हैं बेटी, ज़रा डीवीडी चला देना यह कहा है डाड हुजा ने अपनी शादी की डीवीडी भीचिये, इसे देखने में बहुत मजाएगा बेटी आप आगे बढ़िये, मैं बस अभी आई चल चल जल जल्दी आ चलो देखते हैं कैसी विशादी आप जल्दी यह ऊड़िया अटादी की अपनी जल्दी मुड़िए कि मैं अएवारा हुआ है अएवारा हुआ है अएवारा एक पोगारा हुआ है मैंने कहा था उसे मौत के घाट उतार लेकिन तुमने उसे पीट के छोड़ दिया देखो इसे अब वो किस हद तक जा चुका है तुम पर भरोसा करना ही मेरी गवती थी अब उसे नहीं छोड़ूँगा बताऊँगा मैं कि कौन हूँ मैं हलो मैं देवा बोल रहा हूँ हाँ बोलो मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ कहां तुमारे अड़े पर जरूरत नहीं है मैं तेरे अड़े पर आता हूँ आई देखो वो आ गया तुम्हेरा एक काम करना होगा कभ्जा करना गुन्डा-गर्दी करना ये सब मेरा काम नहीं है उसके लिए मुझे तेरी जरूरत नहीं है तुझे वही करना है जो तु करता है और वो क्या है दो प्रेमियो को अलग करना कितने पैसे लेगा बोल ओभव लगता है मेरा पूरा डीटेल्स पता करके आयो ठीक है मैं डील प्रेमियो और उनका बैक्राउंड जानने की बात करता हूँ पहले मुझे उनसे मिलना होगा इन दुनों का ब्रीक अप करें कितने पैसे लेगा ये कमाल की जोड़ी है तुमें क्या पसंद नहीं आई पक्वास बंकर मैं इस लड़के को जान से मारने की हिम्मत रखता हूँ मारना मुश्किल है बॉस तुम उसके बारे में जानते नहीं हो अगर उसने एक बार कुछ करने का फैसला कर लिया तो उसकी आवास सुनकर तुम काँपने लगोगे उसे देखकर तुमारा दिल देहल जाएगा और कहीं अगर तुम उसके फैसले के खिलाफ गए तो जान से जाओगे अच्छा है तुम अपने सात्यों के साथ आयो बॉस तुम में बहुत हमद है क्या अगर तेरा वक्त सही रहा तो तेरा काम हो जाएगा मुझे लगा कि वो मुझसे प्यार करता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है उस अभी को तो प्यार किस चड़िया का नाम है यह भी नहीं बता अगर जानता तो अपने ही प्यार को तोड़ने का सौधा कभी नहीं करता वो आभी के लिए मैं शादी तोड़ने को भी तैयार थी लेकिन उसने चंद पैसों के लिए मेरा दिल तोड़ दिया लगा था वो बदल जाहेगा लेकिन उस चैसा इंसान कभी नहीं बदलेगा अफसोस मत कर अरे लेकिन मैं अफसोस क्यों करूँ अफसोस तो उसे होगा इस गलती का उसे मैं इस दर्द का हैसास कराऊंगी इस शादी को रेजिस्टर करना है यह क्या है? मुझे इस बारे में कुछ नहीं सुना कल मेरी शादी हो जानी चाहिए यह सब क्या हो रहा है? बचाना किये क्या? तुम्हारी शादी को तो तीन दिन बाकी है तो क्या? तीन दिन में मुझे लगेगा कि तुम्हारी जो फेलिंग है वो प्यार है जो इंसान प्यार को दस लाख रुपे के लिए बेच आया वो भला क्या समझेगा? तो मैं गलत फैमी हो रही है बेटी प्रिया को भूलने के बाद क्यों कर रहा है यार तू? कुछ बहो दे जो आप दे ना मैंने ये पैसे अपने प्यार को साबित करने के लिए लिया है ये पैसे लेकर अगर मैं प्रिया को भूल जाता हूँ तो मैंने प्यार नहीं किया है और अगर मैं ना भूल पाया तो कन्फम प्यार किया है इसका विश्वास करने के लिए आप कितने भोले हैं ना ऐसे काम के लिए इसने पहली बार पैसे नहीं लिए है आपको लगता है ये पैसे शादी करवाने के लिए लेता है कर मेरी शादी हो जानी चाहिए और वो तुम ही घरवाओगे जितने पैसे चाहिए ले ले लेना बेटा प्रिया ने जो कहा किया वो सच है सच सच बोलना तुम्हें मेरी कसम है सच है अंकल तुम्हें शरम नहीं आई ऐसा करते हुए लोग हमारे पास आते हैं क्योंकि उनके प्यार का साथ देने वाला कोई अगर तुम में से कोई भी दुबारा यहां दिखाई दिया न तो मैं उसकी टांगे तोड़ दूगा चलो जाओ निकलो यहां से आपको लगता है प्यार क्या है मैं नहीं जानता लेकिन मुझे ऐसा सोचने और करने पर किस ने मजबूर किया आपके इस रेजिस्ट्रेशन आफिस ने 25 साल पहले मेरी मा ने भी प्यार किया था और भाग कर इसी रेजिस्ट्रेशन आफिस में आय थी शादी करने यहाँ पर साइंग कर देखे तीन महीने बाद मेरी मा को पता चला कि उसका पती धोके बास था वो शादी के तीन महीने बाद दुनिया छोड़ने का फैसला कर देखे मैं उनके पेट में था इसी बहाने उनकी चान बच गई आपके चक्कर आने की वज़ा एक गुर्णियूज है आप प्रेगनेंट है वो अपने घर वापस नहीं जा सकती थी लेकिन उससे मेरी भी परवरिश करनी थी तो मेरी मा यहाँ काम करने लगी मैं पला, बढ़ा, खेला, कूदा इसी रेजिस्ट्रेशन आफिस के आंगन में एए, लगता है मैंने इस लड़की को कहीं देखा है वो शामते पहले उसने यहीं शादी की थी साथ ओह, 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 इसने आख मात्या कर लिया तुमने कहा था शादी के पास लिदा छोड़ दोगे छोड़ कहा था मुस्से, छोड़ो अरे, आई यहाद है अगर मुझे शादी से पहले पता होता कि तुम ऐसे हो तुम्हें तुम्हें कमी शादी नहीं करती यहाँ मैंने कई शादीयां देखी है और बहुत से रिष्टे तूटते वे भी देखे हैं जब भी ये देखता तो मुझे लगता किसी ना किसी को तो यहां होना चाहिए एक ऐसा इंसान जो उन प्रेमियों को दुनिया के हकिकत से वाकिप करवा सके मुझे लगा एक वाच्मेन की जरूरत है यहां और मैं वो वाच्मेन बन गया अंकल कहते हैं भगवान प्यार को नहीं तोड़ सकता तो फिर मैंने कैसे किया क्योंकि उनके प्यार में सच्चा ही नहीं थी इसलिए मैं नहीं तोड़ता तो शादी के बाद तूट जाता आप बताओ अंकल इससे दो परिवारों को कितनी परिशानी होती है मैं दरसल कुछ नहीं करता शादी के बाद के जिंदगी को उनके सामने ले आता हूँ और वो अलग होते हैं क्योंकि वो अपने गल्दी समझ चाते हैं उनके इस जूटे प्यार का वहम तोड़ने के लिए जादा मेहनत नहीं करनी पड़ती एक मिस्ट कॉली काफी है मैंने कभी अपनी मा को मुस्कुराते वे नहीं देखा और आपको पता है मैं इस काम के पैसे क्यों लेता हूँ मेरी मा की तरह धोका खाने वालों की मदद के लिए हर माबाप का सपना होता है क्यों उसके बच्चे अपनी जिंदगी खुशी से बिता सकें यहां उनकी शादी तब हो जब वो उस शादी को निभा सकें मैं प्यार में कभी हार नहीं देख सकता अंकल प्यार कभी जुदा नहीं होना चाहिए लेकिन प्यार में धोका भी नहीं मिलना चाहिए से लिए बेटा, तुम बिल्कुल सही हूँ, और शादी करवाओ, करवाओ, दिन जोड़ी को तुम मेरे पास लाओगे न, मैं यही पर बड़ी खुशी से उनकी शादी करवाओगा, ठीक है? देखा, प्रिया को सच बताने में देरी मत कर, वो सब समझ जाएगी. कैसी ना बन जाए। कैसी मुड़ी कर दो कर दो चलिए चलते हैं अरे तुमनों यहां क्या कर रहो चलो चलो बहुत काम है चलो चलो एक मिनिट रुको रुको आपका साला आपके पैर्द होएगा आजा बाई शुरू होजा आना लुक जाएए यह पैर धुलवाने के भी पैसे लेता है वो लोग बाहर के चले गए वो साइन करने को तयार नहीं है ठीक है तुम साइन करो एक शर्थ है क्या इस काम के हम पैसे नहीं लेंगे ठीक है साइन किजिए अब आप दोनों इस पेपर पर साइन कर दिजिए अब आप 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 अब आप अब आप भी हम से अब आप प्रिया अगर तुमने यह साइन कर दिया तुम मेरे जिन्दगी से दूर हो जाओगी तुम्हारे दूर जाने के ख्याल से मेरे जीने के ख्वाइश मिट गई है प्रिया मुझे समझ में आगए प्यार का सिर्फ एक ही पहलू होता है और वो है प्यार प्लीज मुझे दूर मत जाओ प्रिया आज मुझे इसका कोई दूसरा पहलू नहीं दिख रहा यह प्यार है यह कनफम हो चुका है जानती हो मुझे कैसा महसुस हो रहा है मेरी हर सांस में दिल की हर धड़कन में सिर्फ तुम बसी हो प्रिया जब तुम्हें देखता हूँ तो लगता है कि सपना है जो मेरे लिए सजाया गया है ये सब खुशियां मेरे जिंदगी भर की मेमरीज बन चुकी है मैं तुम्हारा साथ आखरी दम तक नहीं छोड़ूंगा तुम चाहो तो चांतारे सब कुछ तुम्हारे कदमों तले बिछा दूँगा क्या तुम मुझे सिर्फ एक मौका दोगी है क्या हुआ अब साइलेंट क्यों हो गए अगर ये शादी नहीं हुई तो सब को मार डानूँगा एए तुझे तो मैं छोड़ूंगा नहीं पहले तुझे मारूंगा फिर उससे शादी करूंगा हुआ क्या हुआ तुझे कर दार हुआा कर दूआ हुआा कर दार कर दूआ हुआा हुआ控़ जब मेरा प्यार कन्फर्म नहीं था तब मैं मरने के लिए तयार था लेकिन अब कन्फर्म हो चुका है इस लिए मारने के लिए तयार था झात वेकिन अब केकिन हो थार थार था्संी तयार थार प्यार है अभी तुम दोनों इस तरह मेरे लड़ रहे हो ना पर किस से शादी करना है ये फैसला तो मेरा होगा देखिए मैं आपको बच्पन से जानती हूँ आपको पीने की आदत नहीं है लेकिन अभी को है आप किसी लड़की की तरफ आँख उठा कर भी नहीं देखते और अभी बेजीचक मेरे सामने लड़कियों के करीब चाता है फिर भी मैं अभी को पसंद करती हूँ आपको पसंद नहीं करती है आप जानते हैं क्यों क्योंकि इसके अंदर सच्चाई है और आप अपने आप से जूट बोलते हैं मुझे अभी की सारी बुरी आदते पता है लेकिन फॉर्स टाइम उसने एक अच्छी आदत बताई कि वो मुझे अपनी सिंदगी से ज्यादा चाहता है और मुझे बस इसी बात की खुशी है बस एक इसी बात के भरों से मैं जिन्दगी गुजार लूगी इसके लिए मेरे दिल में जो प्यार है वो कभी कम नहीं होगा सब ही लड़कियों को इसके जैसे लड़के से प्यार करना चाहिए अपनी सारी बुरी आदते बता दी मेरी बुरी आदते नहीं बूछोगे जरुरत नहीं है जब कोई किसी से सच्चा प्यार करता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता करता है